Assalamualaikum to my all my youtube family मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खेरियस से होंगे अला पाक आप सब को अपने हिव्जों अमान में रखे आमी मैं youtube family आज इस medicine topic पे हम बात करें हैं वो है selfur selfur पे बात करने से पहले मैं आप से एक छोटी सी request करना चाहूंगी मेरे चैनल को like कीजेगा, share कीजेगा, subscribe कीजेगा और घंटी के बटन को दपाना ना भूलिएगा शुक्रिया माई youtube family आज इस medicine topic पे बात करें हैं वो है selfur, selfur के medical uses पे जैसे कि selfur के नाम से यह है कि यह anti-soric होने की दलील है और इसकी जिल्दी अलामात है क्योंकि जिल्दी अलामात की यह बेहतरीन दवा मानी जाती है और तमाम जिल्दी अलामात में यह सोरा की वज़ा से ही पैदा होती है लहादा यह एक बेहतरीन anti-soric दवा है और इसके जो patient के बारे में अगर हम बात करें तो इसका patient जो होता है उसका patient दुबला पतला होगा सैलफर का patient जो है मरीज वो गंदा रहता है नहाने से खबराता है patient की जो जिस्मानी साथ को देखें तो उसकी height में वो लंबा होगा और इसके कंदे जो होंगे वो आगे को चुके हुए होते हैं सैलफर का जो patient है बहुत ही ज़्यादा बदमिजार सुस्त और उदास रहता है patient जो है वो अपने पुराने कपड़ों का बहुत ज़्यादा ख्यार रखता है ये एक आला दर्जे की दफ़ा सोरा दवा और एक सरताई दवा मानी जाती है असर के अतबाह से जिल्द इसकी जगा जो है के खारिश और गर्मी से बिलखसूस बिस्तर की गर्मी से ये बढ़ती है कील महा से खारिश जलन और खुजाने और दोने से बढ़ती है जिल्द पर फिंसियां, आबले और चीर वगरा पाए जाती है जिल्द पर नाखुशकवार सोजश आ जाती है जिल्द जो है वो तेहों से चिल जाती है नाखुशकवार पसीने, नौपती तरस के पसीने आने से पसीना आता है पेशेंट को इसके लावा इसका जो सेलफर का पेशंट है उसकी mental symptoms देखिए तो mental symptoms में यी बूलने वाला होता है गौरों फिकर करना मुश्किल होता है उसके लिए सेलफर का जो पेशंट है वो वहमी होता है हर वक्ट मसरूफ रहता है मरीज जो है वो खुद को चीथड़ों में भी खुबसूरत ख्याल करते है खुद को अमेर तसवर करते है, खुद को बादशा समझता है बदमिजाज होते है, दूसरों की इज़त नी करता है, सुस्त होते है, काहिल होते है इवन के खुदगर्स कारोबार से उसको नफरत होती है, मजभी और मालखोरिया का शिकार होते है ये थी सेलफर की जो अलामाद मैंने आप से शेयर चाहिए